बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। New Oxford Modern English third edition for grade five. Today we discuss unit number two part second. आज हम सेकंड यूनिट का सेकंड पार्ट डिस्कस करने जा रहे हैं, जो कि एक पोएम है StoppingbywoodsonasnowyEvening, एक बर्फानी शाम को जंगल के पास रुकना। प्री रीडिंग, रीडिंग से पहले, do you know what snowflakes look like? क्या आप जानते हैं कि बर्फ़ के जो गाले होते हैं नरम मुलायम वो किस तरह के नज़र आते हैं? Discuss with your class. Reading से पहले हम बच्चों से डिस्कस भी करेंगे और उनको ये वाली पिक्स हम दिखाएंगे कि ये बहुत ज़्यादा स्नोफॉल हुई हुई है और एक हॉर्स कार्ट है, उसमें एक बंदा बैठा हुआ है, वो जंगल से गुजर रहा है और स्नोफॉल का जो मंज़र है उसमें जंगल बहुत ही खूबसूरत नज़र आ रहा है। वर्ड्स टू नो, जानने के अल्फाज। डार्केस्ट इवनिंग, स्याह तरीन शाम। Winter evenings are much darker than summer, यानी कि जो सर्दियों की शामें होती हैं वो गर्मियों के मुकाबले में ज़्यादा तारीक होती हैं। ये कंपैरिजन के लिए देन दिया गया है। In place closer to north pole, north pole में जो गर्मियों की शामों से सर्दियों की शामें ज़्यादा तारीक होती हैं। डाउनी नरम मुलायम, like down that soft under feathers of young birds, जैसे जवान परिंदों के पर होते हैं उस तरह से नरम मुलायम। फ्लैक बर्फ़ के गाले, small pieces of snow. Harness घोड़े की जीन को कहा जाता है, जैसे घोड़े के गले में ये नकेल वगैरह डली हुई है, इसके साथ ये जो बेल्ट लगे हुए हैं उसको कंट्रोल करने के लिए उसको कहा जाता है घोड़े की जीन। The leather straps and belts use to control a horse, घोड़े को कंट्रोल करने के लिए, चलाने के लिए उसकी ये वाली जो है उसको कहा जाता है घोड़े की जीन। Let's start reading. Whose woods these are? I think I know. Woods से यहाँ जंगल मुराद है। जंगल इस सेंस में मुराद है जब सर्दी पड़ती है, स्नोफॉल होती है, तो दरख्तों के पत्ते सब गिर जाते हैं और वो बिल्कुल वुड्स की तरह, लकड़ियों की तरह दिखाई देता है, जैसे लकड़ियाँ हों। दरख्त जो हैं उनके पत्ते गिर जाते हैं। इस वजह से जो वुड्स का लफ्ज़ यहाँ पे यूज़ हुआ है ये जंगल के लिए यूज़ हुआ है। हुज वुड्स, किसका है ये जंगल? दीज आर आई थिंक, मेरे ख्याल से मैं जानता हूँ। ये जंगल किसका है?
मेरे ख्याल से मैं जानता हूँ। His house is in the village though, अगरचे इसका घर गांव में है, यानी कि जो जंगल का मालिक है उसके घर का बताया जा रहा है कि अगरचा उसका घर जो है वो गांव में है। He will not see me, वो मुझे नहीं देख सकेगा। स्टॉपिंग हेयर, खड़े हुए, यानी कि मैं यहाँ उसके जंगल के पास खड़ा हूँ तो वो मुझे नहीं देख सकेगा क्योंकि उसका घर जो है वो गांव में है। To watch this woods fill up with snow, ये देखने के लिए कि जंगल किस तरह बर्फ़ से भर चुका है। पोइट बहुत नेचर लवर है, वो अपने सफ़र के दौरान जंगल से गुजर रहा है। इस शाम बर्फ़ गिर रही है, जंगल बहुत खूबसूरत नज़र आ रहा था, यानी कि पोइट अपने घोड़े को वहाँ, अ, रोकता है जंगल की खूबसूरती को देखने के लिए और ये सोचता है कि शायद मैं जानता हूँ कि उसका घर गांव में है और वो मुझे नहीं देख सकता। My little horse must think it queer, मेरा नन्हा घोड़ा, अ, यकीनन अजीब सोच रहा है। To stop without a farm house near, के रुकना बगैर किसी फार्म हाउस नज़दीक होने के, यानी कि वो घोड़े की फीलिंग जो कि शायर बयान कर रहा है कि वो भी अजीब सा सोच रहा है कि कोई गोदाम या, अ, हाउस इस तरह का नहीं है जहाँ पे उसको ठहराया जाता है करीब, कि जंगल में और इतनी बर्फ़ और त-, तारीख शाम है, वहाँ रुकने की वजह से घोड़ा भी अजीब सोच रहा है। Between the woods and frozen lake, दरमियान जंगल के और मुंजमद झील के, मुंजमद झील और जंगल के दरमियान रुकना। The darkest evening of the year, साल की स्याह तरीन शाम में, अ, मुंजमद झील और जंगल के दरमियान रुकने पर घोड़ा भी अजीब सोच रहा है कि फार्म हाउस भी नहीं है, फिर भी रोक दिया गया है। यानी कि शायर घोड़े के बारे में कह रहा है कि उसे अजीब लग रहा है कि यहाँ कोई आबादी नहीं, फार्म हाउस नहीं, फिर मैं क्यों जंगल और मुंजमद झील के करीब रु-, रुक गया हूँ। सर्दियों की शाम में सूरज जल्द गरूब हो जाने की वजह से सर्दी भी बहुत ज़्यादा हो गई है। घोड़े की इस बंद में घोड़े की जो फीलिंग है वो बयान की गई है। He gives his horse bells a shake, यानी कि वो जो उसके गले में घंटियां बांधी गई हैं उनको हिला रहा है। शेक होता है हिलाना। टू आस्क, ये कहने के लिए, if there is some mistake, कि अगर मुझसे कोई गलती हो गई है। The only other sounds the sweep, जो दूसरी आवाज़ है स्वीप होता है, जो हम झाड़ू लगाते हैं तो उसकी, अ, कुछ कुछ की आवाज़ पैदा होती है, उसे कहा जाता है sweep. Of easy wind and downy flag, के हवा आसानी से नरमो मुलायम बर्फ़ के गालों से को छू के गुजर रही है। ये दो ही आवाज़ें हैं, या घंटियों के बजने की कि वो अपने गले में घंटियाँ जो हैं उनको हिलाकर पूछ रहा है, इस बात का इजहार कर रहा है। यानी कि घोड़ा अपने गले में बंधी हुई घंटियाँ हिलाकर पूछ रहा है कि मुझसे कोई गलती तो नहीं हो गई कि मैं किसी गलत जगह पर तो नहीं लेकर आ गया। जहाँ मैं खड़ा हूँ वहाँ सिर्फ दो तरह की आवाज़ें आ रही हैं, एक घोड़े की घंटियाँ और एक बर्फ़ से टकरा कर गुजरती हुई हवा जो आवाज़ पैदा कर रही है वो। द वुड्स आर लवली, जंगल बहुत प्यारा है, डार्क तारीक है, एंड डीप और गहरा है। But I have promise to keep, लेकिन मैंने बहुत से वादे कर रखे हैं या वादे पूरे करने हैं। And miles to go before I sleep, और सोने से पहले मीलों का सफ़र तय करना है। And miles to go before I sleep, और सोने से पहले मीलों का सफ़र तय करना है। इस पद में शायर कह रहा है कि जंगल बहुत खूबसूरत, हसीन, घना और तारीख है, बहुत मज़ा आ रहा है, लुत्फ़ आ रहा है, लेकिन मुझे बहुत सी जिम्मेदारियां और वादे अभी पूरे करने हैं, यानी कि ज़िंदगी में बहुत से काम अभी बाकी हैं। जंगल की खूबसूरती उसे बहुत अट्रैक्ट कर रही है, यानी कि वो कहता है इससे पहले कि मैं यहाँ रुक जाऊँ या सो जाऊँ, मुझे बहुत से काम करने हैं। एक स्लीप का मीनिंग हम यहाँ पे ये भी है कि मौत से पहले मैंने बहुत काम करने हैं जो कि अभी करने बाकी हैं, बहुत सारी मंजिलें तय करनी है, मरने से पहले बहुत सारे वादे पूरे करने हैं। अबाउट द पोइट, जिसने ये पोइम लिखी है शायर के मुतल्लिक, यानी कि रॉबर्ट ली फ्रॉस्ट जो है वो 1874 में पैदा हुए और 1963 में उन्होंने वफ़ात पाई है। ही वाज अ पोइट, वो यानी कि शायर भी थे, अ टीचर, एक टीचर भी थे, एंड आल्सो अ फार्मर और एक किसान भी। He won two Pulitzer Prize for his poetry, उनको दो प्राइज़ उनकी शायरी की वजह से मिले थे। अब हम इसकी एक्सरसाइज स्टार्ट करते हैं। अंडरस्टैंडिंग द पोएम, पोएम को हमने पढ़ लिया है, इसकी रीडिंग हमने कर ली है। आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस, दर्ज ज़ैल सवालों के जवाब दें। एक क्वेश्चन है, to whom did the woods belong? इसका आंसर है the woods belong to someone who lives in a village. जंगल यानी कि किसका है? जंगल उसका है जो गांव में रहता है, उस बंदे का जंगल है। बी क्वेश्चन है, did the rider see a farm house?
जो सवार है क्या वो फार्म हाउस के करीब है? नो, द राइडर, सवार जो है, डिड नॉट सी, उसने नहीं देखा, आ फार्म हाउस, गोदाम को नहीं देखा। सी क्वेश्चन है, during which season or month do you think this event took place? Give a reason for your answer. Answer C है, this event took place during the winter, यानी कि सर्दियों का ये इवेंट है। The obvious reason for my answer is that snow is falling, it only falls during the winter. यानी कि मेरे जवाब की ये एक अच्छी वैलिड रीज़न है कि जो, अ, स्नोफॉल है वो विंटर में होती है। ई क्वेश्चन है, नहीं ये डी क्वेश्चन है इससे पहले, what mood of atmosphere does this poem create, यानी कि किस तरह का मूड और ये माहौल जो है वो क्रिएट कर रहा है, यानी कि स्नोफॉल का बहुत अच्छा सीज़न दिखाया गया है, वो हमारे मूड को पे किस तरह से असरअंदाज हो रहा है। This poem creates an atmosphere of wonder and mystery. Mystery. It gives us some hints about the feeling of the writer, but never explain who he is, where he has come from and where is he going. यानी कि ये जो पोएम है वो एक हैरानगी का माहौल पैदा करती है और यानी कि हिंट्स देती है पोइट की फीलिंग के मुतल्लिक, कि जो राइडर है, सवार है, उसकी जो फीलिंग्स हैं उसके मुतल्लिक हिंट देती है, लेकिन ये एक्सप्लेन नहीं करती कि वो कौन है और कहाँ से आया है और कहाँ जा रहा है। ई क्वेश्चन है, how would you explain to someone in two sentences what is poem was about, यानी कि दो जुमलों में हमने एक्सप्लेन करना है कि ये नज़म जो है वो किसके मुतल्लिक है। This poem is about the contemplationship, या कंटेम्पलेशन जो होता है यानी कि गौर व फ़िक्र के मुतल्लिक है, ऑफ नेचर फितरत के, and man's relationship to nature और इंसान का जो फितरत के साथ ताल्लुक़ है उसको बयान करती है। एफ क्वेश्चन है हमारा, why do you think the rider stopped by the wood, यानी कि राइडर जो है, सवार जो है वो क्यों रुका है जंगल के पास, इसके बारे में हमने सोचकर बताना है।
He stopped to see the woods fill up with snow. वो जंगल के पास जंगल की खूबसूरती जो बर्फ़ से, बर्फ़ गिरने की वजह से है उसको देखने के लिए रुका है। जी क्वेश्चन है, why was the horse puzzled, यानी कि घोड़ा जो है वो क्यों पजल हुआ है? The horse puzzled because the rider has stopped without any apparent reason, यानी कि वो सवार जो है उसने घोड़े को बिला वजह रोक दिया है, फार्म हाउस नहीं है, कोई आबादी नहीं है, कुछ भी नहीं है, इस वजह से वो पजल हुआ है। एच क्वेश्चन है, where do you think the riders was going, आपके ख्याल से सवार जो है वो कहाँ जा रहा है? जी आंसर एच है, द राइडर जो सवार है वाज गोइंग जा रहा है टू फुलफिल हिज रिस्पॉन्सिबिलिटीज़, यानी कि वो अपनी जिम्मेदारियों को पूरा करने जा रहा है। सेकंड क्वेश्चन है, what is the rhyming pattern in the poem, do all the stanzas have the same pattern? Second question का जो आंसर है, the rhyming pattern of the first three stanza is A A B A, जो हम, अ, स्कीम हम रैम की पहले बनाते आए हैं ए ए बी ए, उससे आप वाकिफ़ होंगे, वो वाला पैटर्न है। The rhyming pattern of the last stanza is A A A A, all the stanzas do not have the same pattern, same नहीं है उनका, यानी कि चेंज है। थर्ड क्वेश्चन है, answer the following questions with reference to context. He gives his harness bell a shake to ask if there is some mistake. इसका ये, अ, पोइम से लिया गया है, ये वाली टू लाइंस जो हैं पोइम से ली गई हैं, इसके अकॉर्डिंग ये क्वेश्चन हमने, अ, क्वेश्चन के आंसर करने हैं। एक क्वेश्चन है, हु इज़ द ही, ही यानी कि ही को प्रोमिनेंट किया है, गया, गया है। The poet is speaking about, यानी कि जो थर्ड क्वेश्चन है उसका ए का आंसर ये है, the poet is speaking about his horse, शायर जो है अपने घोड़े से मुतल्लिक बात कर रहा है। बी क्वेश्चन है, what is a harness? Answer B है, harness are leather straps fixed together and filled to an animal such as a horse so that it can be attached to a cart or, uh, केयरिंग, केराज या फॉर पुलिंग, उसको धकेलने के लिए जो कार्ट वगैरह होती है, यक्का या रेड़ी भी इसको कहा जाता है, तो वो बनाकर डाली जाती है ताकि उसको पुल किया जा सके, खींचा जा सके। क्वेश्चन सी है, what is the possible mistake? The possible mistake is to stop without having a farm house nearby. यानी कि मुमकिना गलती जो है वो ये है कि एक ऐसी जगह पर रुकना जहाँ पर रुकने का जवाज़ नहीं बनता या कोई फार्म हाउस भी करीब नहीं है, वहाँ रुकना। वर्किंग विद वर्ड्स, लफ्ज़ों के साथ काम करना। बी पॉइंट है हमारा suffixes. Sometimes we can add the suffix Y, यानी कि किसी वक्त हम वाई को ऐड करते हैं to a word when he wish to use it as an adjective. Example दी गई है कि हमने यूज़ क्या किया है वाई, जैसे D O W N down, a noun meaning the soft feathers of young birds can be turned into downy, an adjective. ये नाउन जो है वाई ऐड करने से एडजेक्टिव में चेंज हो गया। इसी तरह से हम इन वर्ड्स में भी वाई को ऐड करेंगे तो देखते हैं उनका क्या बनता है। जैसे fluff fluffy, fun funny, leaf leafy, sugar sugary, bend bendy. इसी तरह से हमने इनके सेंटेंस बना लिए हैं, इनमें वाई भी ऐड करना है और सेंटेंस भी बनाने हैं और मज़ीद एडजेक्टिव भी हम बना सकते हैं। जैसे एडजेक्टिव है फ्लफी, मीनिंग है मुलायम, नरम, नरमो मुलायम। सेंटेंस इसका बनेगा, कोई भी आप बना सकते हैं, हमने जो बनाया है the girl's hair was soft and fluffy. इसी तरह से फनी, मसाया या मस्ती, he told a very funny joke, यानी कि उसने बहुत मसाया लतीफ़ा सुनाया। लीफी पत्तेदार, green leafy vegetables also contain protein. Sugary शुगरदार या शुगर वाला, don't eat too much salty fatty और शुगरी फूड, यानी कि हमें बहुत ज़्यादा सॉल्टी यानी कि नमक वाले, फैटी और शुगरी फूड खाने नहीं खाने चाहिए। बेंडी लचकदार, the kind the kids love to use bendy straws.
सेकंड क्वेश्चन है, add the suffix Y to the following where possible. इनमें से ऐड करने हैं जहाँ पर पॉसिबल हो, ये नहीं कि सबके आगे हमने वाई लगा देना है, जहाँ पॉसिबल है हो, नाउन से एडजेक्टिव बन रहा हो, वहाँ पर हमने बनाना है। Not all the words can take the suffix Y, so check in a dictionary, check your spelling changes. जैसे रेड, इसका नहीं बनेगा, रन, रनी। स्पेलिंग में क्या चेंज आई है, आर यू एन रन है, अब डबल एन इसमें आ गया, जब हमने वाई ऐड किया है तो डबल एन यूज़ किया है। ऐसे शेड, शेडी, इसमें डबल डी नहीं यूज़ हुआ, ओनली वाई को यूज़ किया गया है। थ्रोन, थ्रोनी, वेट, वेटी, कोल्ड का नहीं बना, स्नो, स्नोई, सन, सनी, इसमें भी डबल एन का यूज़ हो गया है। इसके भी हमने सेंटेंस यानी कि वर्ड मीनिंग लिख दिए हैं। रन दौड़ना भागना, और रनिंग बहता हुआ, थॉर्न कांटे कांटा या खार, थॉर्नी कांटे कांटेदार खारदार, वेट यानी कि वज़न, वेटी भारी वजनी, स्नो बर्फ, स्नोई बर्फानी, सन सूरज, सनी धूप रोशनी। Abbreviations, do you remember what an abbreviations is? Abbreviations क्या होती हैं? एब्रीवेशन होती है किसी भी चीज़ की short form. It is a short form of writing something. Usually only the important words have their initial letter in the abbreviation. जैसे एग्जाम्पल हमें ये मिली है, bachelor of art is not B O A, यानी कि जो उसका फेमस वर्ड होगा, इनिशियल वर्ड होगा, उसको हम लिखेंगे, ये नहीं लिखेंगे, हम लिखेंगे B A, bachelor of art B A. Write abbreviations for the following, जैसे master of science M S C, member of parliament M P, school leaving certificate S L C, trade union D U, south east S E, his या her majesty H M, master of art, master of art M A, M A आएगा, पी नहीं, एम ए जी, एम ए आएगा, ए को ठीक कर दिया है मैंने। Doctor of medicine D M, doctor of philosophy D P, bachelor of education B M. Next है हमारा contractions. Write the short form. Contractions यानी कि जैसे ये हमने शॉर्ट फॉर्म किया है ना एब्रीवेशन का, इसी तरह से कॉन्ट्रैक्शन है कि ये कैसे लिखे जाते हैं। Write the short form for the following. जैसे हम पूरा लिखते हैं I am, इसी तरह से हम आई लिखते हैं, ऊपर छोटा सा उल्टा कॉमा लगाते हैं एम, तो इसका मतलब भी वही होता है I am और इसका भी I am ही होता है। कैन कैन नॉट, ये हम पूरा लिखते हैं, इसी तरह से हम कैन लिख के कॉमा डाल के आगे टी लिख देते हैं तो वो भी कांट बी कैन नॉट के मीनिंग में ही आता है। इसी तरह से दे आर, इस दे डाल के और कॉमा हम डालते हैं दे लिखकर, फिर आर डाल देते हैं तो ये दे आर बन जाता है। इसी तरह से हैव नॉट, हैव डालते हैं एन और फिर कॉमा डाल के टी डाल देते हैं। इसी तरह से दे विल, दे डाल के और कॉमा फिर डबल एल हमने डाल दिया। Will not, W O N हम डालते हैं वन और कॉमा डाला और T, would not, will not, ये ऐसे बन जाता है। दे हैव, इसी तरह से दे हम लिखते हैं फिर कॉमा डाल के वी ई लिख देते हैं तो इसका यही मतलब होता है दे हैव। इसी तरह से शैल नॉट, शैल लिख के कॉमा डाल के एन डाल देते हैं हम। आई वुड, आइड, आई डाली और कॉमा और फिर डी लिख दिया। इसी तरह से वी आर, वी डब्ल्यू ई और ए आर की बजाय आर ई डाल देते हैं। इज़ इट, हम इट डाल के आगे इसका मतलब इट इज़, इज़ इट, ये ऐसे डाल देते हैं। शी विल, शी लिखा और कॉमा डाला और डबल एल डाल दिया, इसका मतलब है she will. Learning about language, ज़ुबान के मुतल्लिक सीखना। होमोनिम्स, होमोनिम्स क्या होते हैं? हर एक या, या दो या दो से ज़्यादा ऐसे लफ्ज़ जिनका तलफ़्फ़ुज़ भी एक जैसा होता है और उनके स्पेलिंग भी एक जैसे होते हैं, लेकिन उनके जो मानी हैं वो मीनिंग है और उनकी जो असलियत है वो डिफरेंट होती है। जैसे हम देखते हैं, जैसे यहाँ एक एग्जांपल दी हुई है बियर आर लार्ज एनिमल, जैसे रीछ को कहा जाता है बियर। नेक्स्ट भी B E A R bear है। To be able to deal with something, किसी चीज़ को डील करने के काबिल होना। इसी तरह से bat, B A T, B A T, bat बल्ला, बैट उसको कहते हैं चमगादड़ को। लेफ्ट छोड़ना, लेफ्ट कहते हैं बाएं हाथ को। बैंक जिसमें हम पैसे वगैरह रखते हैं और बैंक कहते हैं किनारे को। डेजर्ट को भी इसी तरह से, इस तरह से क्वार्टर सेमाई को भी कहते हैं और क्वार्टर पैमाने के तौर पर भी यूज़ होता है, यानी कि वन ओवर फोर जो है एक चीज़ का चौथाई हिस्सा उसे क्वार्टर कहा जाता है। Look at the following sentence, जैसे we should not lie to each other, यानी कि हमें किसी से झूठ नहीं बोलना चाहिए। इधर पे ये क्या है, लाई झूठ क्या है। Here means to not tell the truth.
और इधर Ali wanted to lie down because he was tired. Ali सोना चाहता है या लेटना चाहता है। इधर ये लाई वर्ड क्या मीनिंग दे रहा है कि लेटना चाहता है, सोना चाहता है क्योंकि वो थक गया है। इधर क्या मीनिंग दे रहा है कि वो झू-, झूठ बोल रहा है। Lie here means to be in a resting position. अब आपको डिफरेंस की समझ आ गई सारी। Choose the correct homonyms from the given choices. ये दिए गए, गए हैं, इसको हमने इसके अकॉर्डिंग यूज़ करना है। He does not eat, eat का क्या है? मीट, क्योंकि वो खाना पसंद नहीं करता मीट गोश्त। ये इस मीट का मतलब होता है मिलना, इसका मतलब होता है गोश्त। Who ate the last cookies, ये है एट, इसका मतलब है आठ, इसका मतलब होता है एट खाना। राफे एंड चिल मेड, मेड होता है बनाना, ये क्या है? M A I T made, ये वाला मेड आएगा चॉकलेट चिप एंड कुकीज़। इधर ये है the book was by her favourite author, यानी कि ये उससे ख़रीदी नहीं गई, ये उसे बिलोंग करती है। This is the main idea of the text, यानी कि ये वाला मेन नहीं आएगा, ये वाला मेन आएगा। नेक्स्ट है listening and speaking. Say the following aloud clearly and slowly. ये टीचर क्लास में एक्टिविटी करवा सकती है। प्रोनाउंसिएशन को इम्प्रूव करने के लिए इस तरह की बहुत सारी एक्टिविटीज़ क्लास में करवाई जाती हैं जिससे बच्चों की प्रोनाउंसिएशन बेटर होती है। अ, ये वाली एक्टिविटी टीचर करवाएगी। अ, पहले आप स्लो स्लो इसको रीड आउट करें, फिर तेज़ी से इसको पढ़ना सिखाएं ताकि बच्चों की प्रोनाउंसिएशन बेहतर हो जाए। नेक्स्ट है composition. Write a paragraph or two about where the writer might have been going, what work did he have, who was the going to see, did anything happen to him. You can refer to the paragraph writing guide on page 152. आपको इसकी गाइडलाइन 152 पेज से भी मिल सकती है। हमने जो राइट किया है उसी को उसको भी देख लेते हैं। कंपोजिशन है it is dark, it is cold, there is a horse and rider in front of the wood, the horse has stopped in the distance, there is a dim light coming from window of a sweltering farmhouse, smoke is rising from the chimney, so someone must be too. अ, बच्चे अपने अकॉर्डिंग कोई भी इस पे कंपोजिशन पे, अ, लिख सकते हैं। नेक्स्ट हम इसकी समरी करेंगे। ये समरी है इसकी। This poem has been written by Robert Lee Frost. The poem starts with the स्टनिंग ब्यूटी यानी कि शानदार खूबसूरती ऑफ वुड्स जंगल की, फील्ड विद स्नो जो कि बर्फ़ से ढका हुआ है। The poet stops near the woods with his horse to enjoy the snow falling around him, यानी कि वो जंगल के पास रुक जाता है और स्नोफॉल को इंजॉय करता है। हिज हॉर्स, उसका घोड़ा, शेक्स हिज हॉर्नस बेल, अपनी घंटियों को हिलाकर इस चीज़ का इशारा देता है। विच इज़ अ सिग्नल, ये इशारा है that it is a it is a strange place, यानी कि वो इशारा देता है कि ये ख़तरनाक जगह है। The poet wants to enjoy the peaceful environment of the deep dark woods, यानी कि पोइट को कोई, अ, अमन की जगह इंजॉय करनी चाहिए या ऐसा माहौल हो जो अमन हो, जिसमें अमन हो और सेफ भी हो, वहाँ इंजॉय करे कि इस तरह की स्ट्रेंज जगह पे इंजॉय करना ठीक नहीं है। The sound of the horns bells makes him remember, remember that he has to move ahead, यानी कि वो कहता है कि जो वो अपनी घंटियाँ हिलाता है कि यहाँ से हमें चलना चाहिए। He has to travel a long distance, कि हमें बहुत ज़्यादा दूर जाना है। The poet's journey is symbolic to the journey of life. Poet की ये जर्नी, ये सफ़र इलामत है ज़िंदगी के सफ़र की। Which is going to end one day, जिसका आखिर एक दिन इख्तिताम हो जाना है। No matter happy the life. आगे इसका हमने मेन आइडिया भी राइट किया है। We are too busy in our lives that we have less time to enjoy the beauty of nature, यानी कि हम अपनी ज़िंदगियों में इस तरह से मसरूफ़ हो गए हैं कि हमारे पास कुदरती मनाज़र देखने का या ब्यूटी ऑफ नेचर जो फितरत की खूबसूरती है उससे लुत्फ़ अंदोज़ होने का टाइम ही नहीं है। इसी के साथ ही हमारी आज की पोएम कंप्लीट होती है। Thanks for watching us.